श्रेयस अईयर की फिटनेस को लेकर नाशनल क्रिकेट अकैडमी की ओर से जो ताजा रिपोर्ट आई है वह थोड़ी चौकाने वाली है बैंगलोरू स्थेट एंसीय ने श्रेयस को पूरी तरीके से फिट बताया है जबकि हाली में श्रेयस ने अपनी कमर दर्द का हवाला देकर रंडजी मुकाबला न खिलने का फैसला किया था दरसल लक्षीर अफरीका दोरे पर खेली गई दो मैचों की इटे सिरीज में श्रेयस अईयर पूरी तरफ फ्लॉप रहे थे इसके बाद टीम इंडिया प्रबंधन ने उन्हें रंडजी मुकाबले खेल कर अपनी लाए खोजने की सला दी ती यहां श्रेयस ने एक रंडजी मुकाबला खेला और फिर इंग्लैंड के खिलाफ शुरुवाती दो टेस्ट मैच भी खेले लेकिन वह पूरी ले में नजर नहीं आये इसके बाद भारके चेन करताओं ने उन्हें इंग्लैंड के खिलाफ आखरी तीन मैचों के लिए स्कौर्ट से बाहर कर दिया और उन्हें एक बार फिर रंडजी मुकाबलों में हिस्सा लेने का निर्देश दिया गया लेकिन इस बार श्रेयस ने कमर दर्द की बात कहकर र पड़ोदा के खिलाफ होने वाले रंडजी ट्रोफी क्वाटर फाइनल मुकाबले खेलने के लिए कहा गया था यह मुकाबला 23 फरवरी यानि आज से शुरू हो गया है और इस मुकाबले में श्रेयस आयर नहीं खेल रहे हैं जब श्रेयस को इस मुकाबले में खेलने के नि पूरी बना चुके हैं इसके बाद WCCI के निर्देश पर NCA में उनका फिटनेस टेस्ट हुआ और यहां वह एकड़म फिट न जराए अब उन्हें एक बार फिर पड़ोदा के खिलाफ मुकाबले में उतरने को कहा गया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक NCA ने WCCI को लिखी एक चुठी में श्रेयस को फिट करार दिया है NCA में खेल विज्ञान और मेडिसिन के प्रमोखनितिन पटेल ने पुष्टी की कि श्रेयस को कोई ताजा चोट नहीं है और वर शुकरवार से होने वाले मैच यानि जवास से मैच शुरू हुआ है उसके लिए पूरी तरह से फिट है NCA की है रिपोर्ट सामने आने के बाद सोशल मेडिया पर श्रेयस को लेकर बात होना शुरू हो गए और उन पर घरेलू क्रिकेट की बजाए IPL को प्राथमित्ता देनी की बात कहीं जाने लगी और अब इन सब के बीच पूरो भारती क्रिकेटर इर्फान पठान ने भी एक्स पर एक पोस्ट किया जो स्रेयस आयर के मुझ्जे की और ही इशारा करता है इर्फान ने अपने पोस्ट में बिना किसी खिलाडी का नाम लिए बगैर लिखा Is there a different rules for different players for not playing Indian first class cricket in the name of looking after the body? यानि क्या शरीर की देखभाल के नाम पर भारती domestic cricket नहीं खेलने के लिए अलग-अलग खिलाडियों के लिए अलग-अलग नियम है? इस पोस्ट से इशारा लगभग साफ है कि शायद इर्फान या शेयस और इशान के रंड़ी ट्रॉफी नख खिलने को लेकर बात कर रहे हैं इस बीच कुछ दिन पहले BCCI सची उजयशा ने खिलाडियों के रंड़ी ट्रॉफी के मैचों को खेलने की बात कही थी और साथ ही ये भी बात निकल कर आ रही थी कि अगर भारती खिलाडियों को IPL के मैचेस खेलने हैं तो उन्हें घरेलू क्रिकेट खेलना होगा नहीं तो खिलाडियों के खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है अब एक्शन यह है कि हो सकता है इशान किशन और श्रेव सयर का सेंट्रल कॉंट्रैक्ट उनके हाथ से चला जाए ऐसा इसलिए क्योंकि इसको भी लेकर खबर सामने निकल कर आ रही है ये मसला हर बीतते दिन के सा गंभीर होता दिखाई दे रहा है अब इस पर आब क्या मानना है इसके बारे में अपनी राय जरूर बताईएगा अगर आपको वीडियो पसंद रहे तो से लाइक करिएगा शेयर करिएगा और इस पोर्स जुड़ी तमाम खबरों के लिए सब्स्क्राइब करेगा हमारे च